हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके इन्वेस्ट फॉरएवर चैनल में स्वागत करता हूँ। तो हम बात करेंगे Chennai Petro की। ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, डिटेल्स से रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आपको आई बटन पे लिंक भी दे दूंगा तो आप वहां पर जाके देख लीजिएगा कि कंपनी करती क्या है, फाइनेंशियल्स कैसे है। बट इस इस पर्टिकुलर स्टॉक्स को बताने के पीछे का रीजन क्या था, सबसे पहले चार्ट, दूसरा इसके रिजल्ट। इसके रिजल्ट आते हुए दिखाई दिए आज, तो उसी से रिलेटेड मैं बातें करूंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सीधे रिजल्ट पे आता हूँ। ओके, आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ, फिर यहाँ पर इस वाले रिजल्ट पे चलेंगे जो एग्जैक्ट इसके रिजल्ट यहाँ पर दे रखे हैं। तो कंपनी के रिजल्ट आए हैं, यहाँ पर आप देखेंगे 19,509 करोड़ रुपीस की सेल होती हुई दिखाई दी है और उसके अगेंस्ट में यहाँ पर 19,281 करोड़ रुपीस के एक्सपेंसेस। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं कि कितना कंपैरिजन है। तो इससे पहले यहाँ पर हम बात करें, लगातार कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही थी, लगातार अच्छे खासे यहाँ पर रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे थे बैक टू बैक, जिसकी वजह से आप देखेंगे तो शेयर में एक अच्छी खासी जंप भी होती हुई दिखाई दी। शेयर यहाँ पर कितना लगभग चार गुना यहाँ पर होता हुआ दिखाई दिया, 104 से सीधे 400 रुपए का इसने एक लेवल क्रॉस करते हुए दिखाई दिया। और हमने यहाँ पर ये अगर बात करें, ये शेयर हमने यहाँ पर खरीदा भी था, उसके बाद इसके आसपास खरीदा था और उसके बाद शेयर में एक अच्छी खासी जंप भी देखी गई थी और उसके बाद लगातार यहाँ पर गिरावट भी थी। क्या मेरे पास शेयर है? ऑब्वियसली मेरे पास यहाँ पर शेयर है, बट हमेशा स्टॉक मार्केट में विनिंग सिचुएशन नहीं होती, कभी-कभी सेलिंग सिचुएशन और जिसे कहते हैं लॉस भी होता है, और वो एक लॉस हमेशा सिखा के जाता है और चीज़ों को बता के जाता है। बट अब यहाँ पर और भी ज़्यादा लॉस हो सकता है, तो इसलिए मैं पहले ही आपको वीडियो बना के बता रहा हूँ। तो यहाँ पर हम बात करें तो कंपनी में देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर आया, बट यहाँ पर कंपनी के जो एक्सपेंसेस है, कंपनी ने एक्सपेंसेस में धुआंधार खर्चा किया है। ओके, और इस वजह से अगर हम बात करें कंपनी के रिजल्ट पे सीधा इफेक्ट आया है। मार्जिन जहां पर कंपनी का अच्छा खासा चार परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट चल रहा था, वो मार्जिन एक परसेंट पे आके रुक गया है। और यहाँ पर देखेंगे कंपनी का नेट प्रॉफिट भी, वो भी 28 करोड़ रुपए के आसपास का, जो कि क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे कम है। और यहाँ पर ईपीएस भी जो अच्छा खासा 15 और 66, 158 था, वो केवल 1.87% ही यहाँ पर आके रह गया है। कंपनी की बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी लगातार अच्छी खासी यहाँ पर सेल्स जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर दो व्यू आपको बताऊंगा, तो उन दोनों व्यू से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं रिजल्ट। तो रिजल्ट जैसे कि मैं देख चुका हूँ और आपको बताया भी है कि यहाँ पर कंपनी ने, यहाँ पर देखेंगे बेहतरीन यहाँ पर कंपनी का घाटा होता हुआ दिखाई दिया है। घाटा in the sense company profit में है, बट ईयरली क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर वो परफॉर्मेंस नहीं रही। किसकी वजह से नहीं रही? तो यहाँ पर देखिए कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, कंपनी के जो कॉस्ट मटेरियल में जो खर्चा हुआ है, ओके, वो यहाँ पर कम होता नहीं दिखाई दिया है, बल्कि यहाँ पर बढ़ता हुआ ही दिखाई दिया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी। इवन if cell इतनी नहीं थी बट यहाँ पर ये खर्चा ज्यादा होता हुआ दिखाई दिया है, जिसका इफेक्ट सीधे यहाँ पर क्या पड़ा है, इस पर्टिकुलर स्टॉक्स के प्रॉफिट पे यहाँ पर पड़ता हुआ दिखाई दिया है। तो यहाँ पर अब क्या होगा, तो यहाँ पर दो चीजें मैं आपको यहाँ पर जब चार्ट में चलूंगा तब मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कंपनी हाईएस्ट। तो कंपनी ने कभी हाईएस्ट बनाया था, ओके, यहाँ पर कब, यहाँ पर आप देख सकते हैं 2017 में। तो एक ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको 2017 मतलब यहाँ पर एक मिनट दीजिए मुझे, तो लगभग लास्ट में ही था। तो अगर हम यहाँ पर देखें 2017 या 18 को हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो कंपनी का सात आठ छः और सात परसेंट का मार्जिन था, वो मार्जिन भी ज़्यादा है, प्रॉफिट भी ज़्यादा है, सेल्स भी ज़्यादा है और यहाँ पर सब नेट प्रॉफिट भी ज़्यादा है। तो कंपनी अभी भी हाई पे चल रही है, तो इस चीज़ को भी हमें यहाँ पर भूलना नहीं चाहिए। कंपनी की अगर हम बात करें चार्ट की तो यहाँ तक गया था बट उसके बाद यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया। तो अब क्या हो सकता है उससे रिलेटेड मैं बातें करने वाला हूँ। बट यहाँ पर एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको कि देखिए कंपनी के एफ आईज ने भी यहाँ पर लगातार हिस्सेदारी बढ़ाई है, इस चीज़ को नहीं भूलना है। डी आई ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई है, इस चीज़ को नहीं भूलना है। इसमें बस एक है Dolly Khanna sir, okay Dolly Khanna ji, और इन्होंने यहाँ पर हिस्सेदारी थोड़ी सी यहाँ पर बेची है, ओके पॉइंट सेवन फाइव और पॉइंट समथिंग परसेंट की हिस्सेदारी। और कुछ लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी, एल आई सी ने भी यहाँ पर हिस्सेदारी थोड़ी सी यहाँ पर कम करी है, ये हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अब कहने का मतलब क्या है, तो एफ आईज बढ़ा रहे हैं, डी I D I भी बढ़ा रहे हैं, प्रमोटर्स भी बने हुए हैं, ओके डॉली खन्ना ने यहाँ पर कम करी है हिस्सेदारी। तो यहाँ पर क्या शेयर को बेच देना चाहिए, मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूँ। देखिए पनामा पेट्रो, तो पर ये जो पेट्रोकेमिकल्स के स्टॉक्स है ना, इस पे बहुत सारे लोग क्या है बुलिश है, बड़े बड़े लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक में हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। यहाँ पर रमेश दमानी सर है, उन्होंने यहाँ पर देखिए थोड़ी सी हिस्सेदारी बढ़ाई है। और भी बहुत सारे पेट्रोकेमिकल्स स्टॉक्स है जिसमें अलग अलग पेट्रोकेमिकल्स स्टॉक्स में अलग अलग बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी खरीदी है। तो सबसे पहले तो इस चीज को अपने माइंड में क्लियर रखिएगा कि यहाँ पर पेट्रोकेमिकल्स में अभी जाम है। दूसरी हम बात करें यहाँ पर जिस तरीके के रिजल्ट है, एक क्वार्टर के रिजल्ट से कभी कुछ इफेक्ट नहीं पड़ता, इस चीज को याद रखें, बट शायद एक क्वार्टर के रिजल्ट से इफेक्ट पड़ भी सकता है। तो हमें दोनों तरफ के बारे में सोचना है। कंपनी का देखिए ग्यारह का यहाँ पर इंडस्ट्री पी है, इसका पी पॉइंट नाइन सेवन है, एक से भी कम चल रहा है, तो इस बात को भी हमें भूलना नहीं है। R O E R O C काफी बेहतरीन है। कंपनी के ऊपर डेट की बात करें, कंपनी के ऊपर डेट है, इस चीज को भी हमें देखना है। अब बात करते हैं यहाँ पर मैं सीधे आऊंगा चार्ट पे। चार्ट यहाँ पर देखिए 200 डीएमए के आसपास घूम रहा है, ठीक है, और ये एक बेहतरीन सपोर्ट भी है। अगर ये सपोर्ट टूटा तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर दूंगा, और मेरी सलाह आपके लिए भी सेम ही रहेगी कि यहाँ पर सलाह यहाँ पर एग्जिट कर दीजिएगा। शेयर में दोबारा जान आएगी तो यहाँ पर बाइंग कर लेंगे। क्यों? क्योंकि इसके बाद अगर ये शेयर टूटा तो ये अच्छा खासा टूट सकता है और यहाँ पर हमारा जो लॉस है, जो अभी थोड़ा सा लॉस है, वो ज़्यादा यहाँ पर कन्वर्ट हो सकता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। प्लस में जो एक यहाँ पर 200 डीएमए की लाइन है, अगर इसके ऊपर आएगा फिर उसके बाद हम यहाँ पर सोचेंगे, और अगर इसे 200 जो डीएमए की लाइन को अगर ये तोड़ता नहीं है तो यहाँ पर आप बने रहिए, ठीक है, तब यहाँ पर बने रहने का यहाँ पर संकेत रहेगा, क्योंकि ये जो एक्सपेंसेस है शायद इस पर्टिकुलर क्वार्टर में कम हो जाएंगे और यहाँ पर सेल्स तो कंपनी की बढ़ी रही है, तो क्या होगा कि अगले जो क्वार्टर के रिजल्ट आएंगे वो शायद फिर और बेहतरीन आते हुए हमें दिखाई दे सकते हैं। तो ये हो सकता है, बट ये प्रोबेबिलिटी है, इस चीज को याद रखिएगा। कंपनी की बात करें, एक हाई बना के यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया, चालीस एक परसेंट की गिरावट ऑलरेडी इस पर्टिकुलर शेयर में यहाँ पर हम देख सकते हैं। अब क्या, तो अब सिंपल सा ये है, एक तो रेजिस्टेंस की तरफ, सपोर्ट की तरफ ध्यान दीजिएगा, जब तक ये सपोर्ट अगर तोड़ना दे, सब प्लस में यहाँ पर अगर तोड़ देता है तो बेचना है। और यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक कैंडल बनी है, इसे क्या कहते हैं, इसे स्पिनिंग टॉप कहते हैं। ओके, या तो इसका हाइट टूटता है तो तेजी होगी, या इसका लो, अगर इसका लो टूट जाता है तो भी यहाँ पर क्या होगा, सेल का सिग्नल हमें मिलेगा। और यहाँ पर अगर इसने 220 का लेवल निकाल दिया, चुपचाप सेल, तो यहाँ पर मेरी मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यह शेयर यहाँ पर गिर सकता है और सेल यहाँ पर आ सकता है। तो हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, ओके, और थोड़ा सा ध्यान देके केयरफुली यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में ट्रेड करना है। लॉस हो रहा है कोई परेशानी नहीं है, पैसे को दूसरी जगह पर डाइवर्ट करेंगे। ओके, बहुत सारे बेहतरीन स्टॉक्स मार्केट में अभी भी अवेलेबल है और यहाँ पर अभी भी बड़े-बड़े लोग बने हुए हैं, इस चीज को भी हमें भूलना नहीं है। तो ये पर्टिकुलर मेरी राय है, ये पर्टिकुलर लेवल अगर इसने तोड़ा तो यहाँ पर हम बेचते हुए नजर आएंगे, अदरवाइज हम इसमें बने हुए हैं। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चैनल को SCRIBE करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाकी हमारे कोर्स से रिलेटेड जानना है तो ये course double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven इस पर्टिकुलर नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.